तो शुरू करें तो आज के इस video में हम compare करेंगे Qualcomm Snapdragon 888 और Exynos 2100 के बीच में। आज हम फुल डिटेल compareson करेंगे। जो Qualcomm Snapdragon 888 है ये Qualcomm की तरफ से आने वाला अभी तक का सबसे पावरफुल और सबसे लेटेस्ट चिप है और ये Qualcomm Snapdragon 865 का रियल सक्सेसर है। लेकिन अगर हम बात करूँ Exynos 2100 के बारे में, ये Exynos की तरफ से आने वाला सबसे लेटेस्ट चिप है और ये Exynos का एक न्यू सीरीज है जो कि आपको Exynos सबसे पावरफुल चिपसेट बनाता है। तो आज हम इन्हें दोनों कंपनी की सबसे पावरफुल चिपसेट के साथ compare करके बताएंगे दोनों में से कौन सा आपको बेस्ट मिलता है। तो आप अगर इस बारे में कुछ जानना चाहते हो इस video को एंड तक जरूर देखना। और video को शुरू करने से पहले इस video की लाइक टारगेट को रख लेते हैं। इस video का लाइक टारगेट है 50, I hope आप लोग कंप्लीट कर दोगे। तो शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले दोनों चिपसेट की सीपीयू एंड सीपीयू आर्किटेक्चर से हम लोग शुरुआत करते हैं। दोनों चिपसेट आपको 64 बिट आर्किटेक्चर और दोनों ही आपको ऑक्टा कोर सीपीयू के साथ आता है। लेकिन अगर सीपीयू के क्लॉक स्पीड के साथ compare Kiya जाए तब आपको फर्क देखने को मिलेगा। जो Qualcomm Snapdragon 888 है इसके अंदर 1 कोर, 3 कोर और 4 कोर में डिवाइड किया गया है। 1 कोर आपको मिलता है हायर परफॉर्मेंस के लिए, यानी कि आप जब गेम खेलोगे या आप कुछ video को रेंडर करोगे, इसके अंदर आपको 1 कोर जो कि क्लॉक मिलता है क्रायो 460 के साथ आपको कॉर्टेक्स एक्स वन के अंदर 2.84 गीगाहर्ट्ज़ के साथ, उसके साथ ही और 3 कोर आपको मिलता है कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट के साथ क्रायो 680 के साथ 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में, उसके साथ ही और 4 कोर जो कि आपको मिलते हैं एफिशिएंसी के लिए, और ये आप डे टू डे टास्क के लिए जब यूज़ करोगे तब ये कोर एक्टिवेट होगा जो कि आपको मिलेगा कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के साथ 1.8 गीगाहर्ट्ज़ में। बात कर लें Exynos 2100 के बारे में, इसमें भी टोटल 8 कोर मिलता है जिनके अंदर 1, 3 और 4 कोर में डिवाइड किए गए। 1 कोर आपको मिलता है A R M Cortex A seventy eight के अंदर 3.1 गीगाहर्ट्ज़ तक, उसके साथ ही और 3 कोर आपको मिलता है A R M Cortex A seventy eight S के साथ जो कि 2.84 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक मिलता है। उसके साथ ही और 4 कोर जो कि आपको मिलते हैं एफिशिएंसी के लिए, ये आपको मिलता है A R M Cortex A fifty five के साथ 2.0 गीगाहर्ट्ज़ में। तो अगर दोनों के साथ compare Kiya जाए तो आपको क्लियर आपको विनर निकल के आता है Exynos 2100, क्योंकि इसके अंदर जो हायर परफॉर्मेंस के लिए जो कोड यूज़ किया है इसमें आपको कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट यूज़ है, जो कि आपको कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सेवन से आपको यानी कि प्रीवियस जनरेशन से 25% बेटर पावर एफिशिएंसी, उसके साथ बेटर आपको परफॉर्मेंस मिलता है। उसके बाद भी आपको 3.1 गीगाहर्ट्ज़ तक बूस्ट क्लॉक स्पीड को ये टच करता है। तो कमी ऐसा चिपसेट है जो कि मोबाइल इंडस्ट्री के अंदर 3.1 गीगाहर्ट्ज़ को आप टच करता है, तो बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट के साथ Exynos 2100 निकल के आता है। बात कर लें दोनों का अगर जीपीयू के साथ compare किया जाए कौन सा आपको बेटर मिलता है। Qualcomm Snapdragon 888 के अंदर एड्रीनो की सबसे पावरफुल और सबसे लेटेस्ट जीपीयू यूज है, जो कि एड्रीनो 660 का जीपीयू यूज है। लेकिन कितना मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी के साथ आता है इसके बारे में अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आया है। लेकिन अगर हम बात करूं exynos 2100 के बारे में, इसके अंदर भी मली का सबसे पावरफुल जीपीयू यूज है, जो कि मली का 76 के साथ आता है, जो कि आपको MP12 technology के साथ आता है। तो अगर दोनों के साथ compare किया जाए, मली का आपको जीपीयू इस मामले में थोड़ा सा ही आपको बेटर निकल जाता है। लेकिन आप अगर देखोगे नॉर्मल चिपसेट के साथ तो आपको एड्रीनो का जीपीयू आगे निकल जाएगा। लेकिन अभी अगर compare किया जाए दोनों में से मली का जीपीयू थोड़ा सा बेटर आपको देखने को मिलता है। बात कर लें दोनों का एनएम की टेक्नोलॉजी के बारे में, दोनों ही आपको 5 एनएम की प्रोसेस टेक्नोलॉजी के अंदर मिलता है। और ये जो 5 एनएम है ये आपको बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंसी चिपसेट के साथ आता है। ज़्यादा चिपसेट नहीं है जो कि 5 एनएम के अंदर आता है। एक आता है Apple A14 Bionic chip और ये दो चिपसेट आता है और आपको किरिन का 9000 चिपसेट आता है जो कि 5 एनएम के साथ आता है। तो बहुत ही ज़्यादा आपको इंप्रूवमेंट के साथ आपको देखने को मिलता है। और ऑलरेडी आप सभी को बताए जितना कम एनएम होता है उतना ज़्यादा एफिशिएंसी चिपसेट होता है, उतना कम पावर को कंज्यूम करता है। तो दोनों चिपसेट ही पावर कंज्यूम के मामले में बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलता है। बात कर लें दोनों का रैम सपोर्ट के बारे में, दोनों में आपको LPDDR5 का लेटेस्ट रैम की टेक्नोलॉजी यूज है और up to sixteen G B RAM को दोनों ही सपोर्ट कर सकता है। स्टोरेज टाइप की अगर हम बात करूँ, सभी स्टोरेज टाइप आपको मिलता है और सभी लेटेस्ट मिलता है, यानी कि UFS 3.1 तक का सपोर्ट मिलता है, UFS 3.0, eMMC 5.1 का सपोर्ट दोनों के अंदर मिलता है। इस मामले में कोई आपको डिफरेंस नहीं मिलता है। बात कर लें कैमरा सपोर्ट के बारे में, Qualcomm Snapdragon 888 के अंदर सिंगल कैमरा को 800 MB को सपोर्ट कर सकता है, ट्रिपल कैमरा 28 MB को सपोर्ट कर सकता है, डुअल कैमरा को 64 MB को सपोर्ट कर सकता है। exynos 2100 के अंदर 25 प्लस 25 को डुअल को सपोर्ट कर सकता है और सिंगल में इसमें भी 200 MB को सपोर्ट कर सकता है। तो इस मामले में ज़्यादा आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। बात करना है दोनों का वीडियो रिकॉर्डिंग पावर के बारे में, दोनों में 8K तक वीडियो को शूट कर सकते हो 30 FPS के अंदर, उसके साथ ही 4K 120 FPS के अंदर और फुल HD 240 FPS के अंदर आप निकल सकते हो। स्लो मोशन की अगर हम बात करूँ 480 FPS तक आप दोनों के अंदर निकाल सकते हो। तो देख सकते हो कितना ज़्यादा इंप्रूवमेंट के साथ ये दोनों चिपसेट आपको देखने को मिलता है। बात करना है दोनों का 5G connectivity के बारे में, दोनों चिपसेट आपको 5G के अंदर मिलता है और 5G के अंदर कोई आपको एक्सटर्नल आपको मॉडेम यूज़ नहीं किया गया है, दोनों ही आपको इंटीग्रेटेड 5G के साथ आता है, यानी कि SoC आप कह सकते हो। दोनों के अंदर ये 5G में एक 60 का मॉडेम यूज़ है, जिसके अंदर आपको 7.5 GB तक अप टू डाउनलोड स्पीड मिलता है और अपलोड स्पीड आपको मिलता है 3 Gbps तक। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा आपको इम्प्रूवमेंट के साथ आता है और दोनों चिपसेट के अंदर 5G है तो इंडिया में बहुत ही जल्द 5G आने वाला है, तब इसका मज़ा ज़रूर से हम उठाएंगे और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। बात कर लें दोनों का अंतुतु बेंचमार्क स्कोर के बारे में, जो Qualcomm Snapdragon 888 है इसका अंतुतु आपको निकल के आया है 8,80,000 के आसपास और exynos 2100 का अंतुतु अभी तक निकल के नहीं आया है। तो मैं आपको इसीलिए नहीं बता सकता कि इतना ज़्यादा आपको अंतुतु exynos 2100 के अंदर मिलता है। जैसे ही आता है मैं इस video की डिस्क्रिप्शन में आपको अपडेट कर दूंगा। तो आप अगर इस video को 2 मास या 3 मास बाद में देख रहे हो तो आप ज़रूर से डिस्क्रिप्शन को चेक कर लेना। तो अगर दोनों के साथ अभी compare करके बताऊं दोनों में से कौन सा बेटर मिलता है, दोनों चिपसेट आपको लगभग सेम मिलता है, लेकिन exynos 2100 थोड़ा सा आगे निकल जाता है। और मैं आपको बताना चाहूँगा exynos जो आता है ये जब सैमसंग के फ़ोन में आता है, सैमसंग के फ़ोन में इंडियन वेरिएंट जो होता है उसके अंदर exynos का चिपसेट होता है, तो बहुत ही ज़्यादा आपको सैमसंग की जो फ्लैगशिप लेवल की फ़ोन आता है बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज़ करने के बाद लाइक एप्पल जैसे आपको ऑप्टिमाइज़ हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छा इंप्रूवमेंट के साथ आएगा। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा और देखते हैं कभी ये लॉन्च होता है और कितना ज़्यादा पावर एफिशिएंसी और कितना ज़्यादा पावरफुल होता है। तो दोस्तों ये था आज का video. अगर आपको video पसंद आए video को लाइक करना और जाते आते ज़रूर से कमेंट करके बताना दोनों में से कौन सा आपको लगता है ज़्यादा पावरफुल है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video पर, तब तक के लिए बाय बाय।